है ये समय कदम कदम पर संयम बरत्ने का है आपको याद रखना है जान है तो जहान है साथियों ये धैरिय और अनुशाषन की घड़ी है जब तक देश में लॉकडाउन की स्थिती है हमें अपना संकल्प निभाना है अपना बचन निभाना है मेरी आप से हाथ जोड़ करके प्रार्तना है कि घरों में रहते हुए आप उन लोगों के बारे में सोचिए उनके लिए मंगल काम ना करिये जो अपना कर्तब्य निभाने के लिए खुद को खत्रे में डाल कर काम कर रहे हैं उन डॉक्टर्स उन नर्सेज पैरामेडिकल स्टाप पैतलोजीज उनके बारे में सोचिए जो इस महामारी से एक-एक जीवन को बचाने के लिए दिन रात अस्पताल में काम कर रहे हैं अस्पताल प्रसासन के लोग एम्बिलन्स चलाने वाले ड्राइवर बॉर्ड बॉईश उन सभाई करमेशेरियों के बारे में सोचिए जो इन कठीन परिस्तितियों में दूसरों की सेवा कर रहे हैं आप उन लोगों के लिए प्रार्षना करिए जो आपकी सुसाइटी आपके महलों आपकी सडकों सारवजनिक स्थानों को सैनिटाइज करने के काम में जुटे हैं जिसमें और जिसके कारण इस वाइरस का नामों निशान न रहें आपको सही जानकारी देने के लिए 24 गंटे काम कर रहे मेडिया के लोगों के बारे में भी सोचिये जो संक्रमन का खत्रा उठा कर सडकों पर अस्पतालों में है आप अपने आसपांस के पुलीस कर्मियों के बारे में सोचिये जो अपने घर परिवार की चिंता किये बिना आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए दिन रात ड्यूटी कर रहे हैं और कई बार कुछ लोगों के गुस्ता खेके भी शिकार हो जाते हैं गुस्सा भी जेल रहे हैं साथियों, कौरोना वैश्विक महामारी से बनी स्थितियों के बीच केंद्र और देश भर की राज सरकारें तेजी से काम कर रही है रोज मरा की जिन्दगी में लोगों को असुविदा ना हो इसके लिए निरंतर कोशिश कर रही है सभी आवशक बस्तों के सप्लाइब बनी रहें इसके लिए सभी उपाय किये गए हैं और आगे भी किये जाएंगे निश्चित तोर पर संकर की ये घड़ी गरीबों के लिए भी बहुत मुश्किल वक्त लेकर आई है केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के साथ समाच के अन्य संगठन, सिविल सुसाइटी के लोग गरीबों को मुसिबत कम हो इसके लिए निरंतर जुटे हुए है गरीबों की मदद के लिए अनेकों लोग साथ आ रहा है साथियों, जीवन जीने के लिए जो जरूरी है उसके लिए सारे प्रयासों के साथ ही जीवन बचाने के लिए जीवन बचाने के लिए जो जरूरी है उसे सरवच प्रात्विक्ता देनी ही पड़ेगी इस बड़ा है